अस्सलाम वालेकुम grade second year. Today our topic is Cripps Mission. आज यूनिट वन में हम लोग आपका जो तुम्हारा टॉपिक है cripps मिशन, इसके बारे में पढ़ेंगे। अब सबसे पहले हम cripps मिशन के बारे में जानते हैं कि क्या चीज़ थी। यहाँ पर आप बैकग्राउंड में आपको बताते चलो कि बेटा कि नाइनटीन फोर्टी फोर्टीन में जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई थी, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई थी तो उसमें क्या हुआ कि 1914 में जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई तो इसमें उन्होंने मुसलमानों को इस्तेमाल किया तुर्कों के ख़िलाफ़। खिलाफत उस्मानिया जो है उसे मुसलमान जो थे बहुत मुतबरक मानते थे, तो इन्होंने तुर्कों के ख़िलाफ़, क्योंकि तुर्कों ने जर्मनी का साथ दिया था, तुर्कों के ख़िलाफ़ इसे इस्तेमाल किया और मुसलमानों ने भी साथ दिया, लेकिन उन्होंने एक वादा किया। उन्होंने कहा कि अगर आप लोग, ब्रिटिश से कहा कि अगर आप लोग जंग जीत जाते हैं तो उस सूरत में आप लोग ताज बरतानिया को कुछ भी नहीं कहेंगे। लेकिन जब ताज बरतानिया जो था, ब्रिटिश जो थे वो अपने अलाइज के साथ जीत गया, तो उसने क्या किया कि मुसलमानों के साथ जो उसने वादा किया था उसको उसने बिल्कुल ही नज़रअंदाज किया। और एक आपस में जो उन्होंने जितने भी वो अलाइज थे उन सबने एक किया था, एक सीवरे का एग्रीमेंट किया था। सीवरे का जो एग्रीमेंट था उसमें किया था, सीवरे के एग्रीमेंट के मुताबिक ये था कि हम लोग जीतने के बाद तुर्की के पीसेस करने शुरू कर देंगे। तो फिर जब तहरीक खिलाफत चली, तहरीक खिलाफत में भी ये चीज़ साबित हो गई कि वाकई ब्रिटिश जो थे अपने वादे से मुकर गए। हमारा डेलीगेशन जो तकरीबन दो साल तक वहाँ जाता रहा, उन्होंने कोई भी नहीं उस पर कोई स्टेप उठाया। तो फिर इसका ये हुआ कि पहली वर्ल्ड वॉर तो गुजर गई, मुसलमानों के उन्होंने बिल्कुल भी तहफ़्फ़ुज़ात का ख्याल नहीं किया। तो फिर जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुई, सेकेंड वर्ल्ड वॉर बच्चे 1939 में स्टार्ट हुई और इसका एंड जो था वो 1945 में हुआ। तो जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर थी, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में इसमें उन्होंने क्या किया कि यहाँ पे आपको बताती हूँ, सेकेंड वर्ल्ड वॉर थी स्टार्ट हुई 1939 में और इसका एंड हुआ 1945 में। तो यहाँ पे आपको मैं बता रही थी कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुई तो स्टार्ट में क्या था कि जो जापान जो था वो भी शामिल हो गया किसके साथ, जापान शामिल हो गया जर्मनी के साथ। और एक चीज़ आपको बताऊं कि पहली वर्ल्ड जो जंग अजीम हुई थी, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकंड वर्ल्ड वॉर, दोनों जो भी थी वो दोनों जंगें ब्रिटिश और जर्मनी के दरमियान थी। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जो था वो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में ब्रिटिश जीते थे। अच्छा जी तो अब ये भी बता चलूँ आपको कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भी ब्रिटिश ही जीता था। अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब स्टार्ट हुई तो स्टार्ट में क्या हुआ कि जापान जो था वो जर्मनी के साथ शामिल हो गया। जब वो जर्मनी के साथ शामिल हो गया तो क्या हुआ, उससे जर्मनी का पलड़ा जो था वो भारी हो गया। यानी जो जर्मनी था उसका पलड़ा भारी हो गया कि अब मेरे पास ज़्यादा हो गया तो जापान जो था उसने साउथ एशिया पे भी कब्ज़ा कर लिया। तो जो जितनी भी जंग थी वो सारी की सारी जर्मनी की फेवर में जा रही थी। जब ये जर्मनी की फेवर में जा रही थी तो फिर इस बात का नाइनटीन थर्टी सेवन में जो इलेक्शंस हुए थे उनमें कांग्रेस विन की थी, कांग्रेस ने विन किया था, विनिंग पार्टी थी उनकी, और उसने अपनी गवर्नमेंट बनाई थी, सिंगल गवर्नमेंट उसने बनाई थी। तो जब सिंगल गवर्नमेंट उसने बनाई तो उन्होंने क्या किया, जब इन हालात को देखा तो उन्होंने 1939 में मुस्लिम लीग जो थी उसको इन्होंने अपने साथ शरीक नहीं किया और उन्होंने ज़बरदस्ती दबाव डालना शुरू कर दिया। किस पर? ब्रिटिश गवर्नमेंट पर दबाव डालना शुरू किया। उन्होंने कहा कि आप लोग, हम लोग जो हैं वो हमारी अथॉरिटी है, हम हमारी जो पार्टी है वो सबसे सही है, हमारी मेजोरिटी है, हिंदू हमारे पास मेजोरिटी ज़्यादा, बल्कि हम, मैं इंडिया का ये भी था कि मैं एक सेकुलर स्टेट हूँ जिसमें तमाम जो है सारी कौमों के लिए मैं उनके राइट्स का ख्याल रखूँगा, मैं एक सेकुलर स्टेट हूँ, इसलिए मुझे सिंगल हैंडेडली इक़्तिदार जो है, कहते हैं कि वो इक़्तिदार जितना भी वो हमारे हवाले कर दिया जाए। तो ये बात थी और वो चाह रहे थे कि किस तरह इसके लिए उन्होंने बहुत कुछ किया, स्ट्राइक्स की उन्होंने, स्ट्राइक्स की, स्ट्राइक के साथ साथ उन्होंने बहुत ज़्यादा उन्होंने प्लंडरिंग शुरू कर दी, लूट मार बहुत की उन्होंने और बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट के ऊपर को प्रेशराइज़ किया। प्रेशर उन्होंने गवर्नमेंट पे बहुत डाला कि किसी तरीके से हाँ इक़्तिदार जो है वो हमारे हवाले कर दिया। अब प्रेशर डालने का उसका मकसद क्या था कि एक तो 1939 में वॉर स्टार्ट हुई है, second world war, second world war start हुई है, तो उसके साथ ये भी था कि जापान के शामिल होने के बाद जो ब्रिटिश थे वो अब प्रेशर में आ गए थे। तो उन्होंने कहा कि जी तो अभी जो है ब्रिटिश जो है प्रेशराइज हुए हैं, तो क्यों ना इनके ऊपर मज़ीद प्रेशर डाल के तो इस तरीके कुछ ऐसा किया जाए कि हम लोग अपनी गवर्नमेंट ले लें। हालाँकि पाकिस्तान भी यही चाह रहा था कि हम अगर इसको तकसीम कर दिया जाए तो ये ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि नाइनटीन फोर्टी फोर्टी में उन्होंने तो ऑब्जेक्ट जो अपनी करारदाद लाहौर थी तो लाहौर रेजोल्यूशन उन्होंने पास की थी जिसमें उन्होंने कहा था कि हम लोग अलग अपना मुल्क चाहते हैं। लेकिन ये कि जो हिंदू थे, जो कांग्रेस थी, वो किसी हर सूरत में ये चाह रही थी कि सिर्फ और सिर्फ हमें इकतदार दिया जाए, उसमें हम मुस्लिम लीग को, यानी मुस्लिम, मुसलमानों को हम लोग निकाल देंगे। कि हम लोग चाहते हैं कि हम सिंगल हैंडेडली इस पे रूल करें, क्योंकि मुसलमानों ने भी तो एक हज़ार साल पहले हम तक हम लोग की हुकूमत की है तो अब हमारा हक बनता है कि हम लोग जो है वो गवर्नमेंट करें और हम लोग मुसलमानों को अपने अंडर रखें। तो ये बात यहाँ पे थी कि थर्टी नाइन की हुआ तो फिर इन हालात को सॉल्व करने के लिए कि हालात जो है वो किस तरह से ख़राब हो रहे हैं। दूसरा ये कि हमें साथ भी चाहिए, क्योंकि जब जर्म, जापान आ गया तो फिर अब जो ब्रिटिश के आने का मकसद क्या था, ब्रिटिश के आने का जो मकसद था वो क्या था, हेल्प। हेल्प चाहे वो उनकी मनी थी या मैन पावर थी, दोनों सूरतों में कि हमें हिंदुस्तान से पैसा भी चाहिए और अफरादी कुव्वत भी चाहिए, कि जब तक हमारे पास ये दोनों चीज़ें नहीं होंगे हम लोग कभी भी इसको जीत नहीं सकते। तो फिर ये इसका बेसिक जो उसका पर्पस था, पर्पस था जी क्रिप्स का, बेसिक पर्पस उसका क्या था, मनी और मैन पावर, कि दोनों मुझे मिल जाए तो मैं जो हूँ ये वाली जंग जो है आसानी के साथ जीत सकता हूँ। क्योंकि उसके जो अलाइज थे उन्होंने भी कहा था कि जब तक तुम्हारे पास हिंदुस्तानियों की हिंदुस्तानियों की हेल्प नहीं होगी, मतलब हेल्प में उनके पास ना तुम्हें उधर से मनी मिलेगी ना मैन पावर मिलेगी, तब तक हम लोग इस जंग को जीत नहीं सकते। तो फिर जो उनका पर्पस था, इस पर्पस के लिए उन्होंने क्या किया, अपना एक बहुत ही जो क्लेवर था उनका एक मिनिस्टर था सर स्टैफर्ड क्रिप्स, अब इसको उन्होंने भेजा। सर स्टेफर्ड जो क्रिप्स था उसको भेजा कि वो आकर इन जितने भी लोग हैं उनकी खुशनुदी हासिल करे। स्टेफर्ड क्रिप्स जो था ट्वेंटी थर्ड मार्च 1942 को हिंदुस्तान आया और इसने यहाँ आने के बाद जितने भी गवर्नर्स थे, सबसे पहले उसने गवर्नर्स के साथ मीटिंग की नंबर वन पे, सेकंड नंबर पे उसने इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो पॉलिटिकल लीडर्स थे उनके साथ भी उसने डिस्कशन की कि आया जो है जो मैं काम चाह रहा हूँ उसके लिए मुझे आप लोग के साथ की ज़रूरत है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट चाहती है कि आप लोग हमारे साथ हों। अब ये उस तरीके उसने क्या, उसको उसने अपनी जो उसके बाद क्या हुआ कि जब उसने सारी से बातचीत करने के बाद उसने क्या किया कि जो वो अपने साथ प्रपोजल्स लाया था, वो अपनी प्रपोजल उसने सबके सामने पेश की। अब प्रपोजल के बारे में देखते हैं हम, यहाँ पे देखें आप सबसे पहले Cripps Mission arrived but could not get any support from the Congress कि क्रिप्स तो आ गया, लेकिन अब यहाँ पर आ गया था कि हर दफ़ा ये था कि कांग्रेस उसे बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती थी। तो यहाँ पर जो कांग्रेस थी, उसने बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं किया। और उसने फिर अपनी प्रपोजल्स जो थी वो डिस्कशन की major political forces in subcontinent की। उसने अपनी जो सियासी जो अपनी लेके आया था तजावीज़, वो सारी की सारी उसने सबके सामने शेयर की। अब यहाँ पे पढ़ते हैं हम क्रिप्स प्रपोजल क्या थी। उसने अनाउंस कब की? क्रिप्स प्रपोजल अनाउंस हुई थी जी उनतीस मार्च उन्नीस सौ बयालीस, यानी twenty ninth March nineteen forty two को क्रिप्स जो प्रपोजल थी वो उसने अनाउंस की। सबसे पहले कहते हैं स्टेटस ऑफ़ डोमिनियन, यानी डोमिनियन की हैसियत दी जाए। डोमिनियन के बारे में बताऊँ बेटा कौन सी स्टेट होती है? डोमिनियन स्टेट वो होती है ना कि एक एक ऐसी आज़ाद रियासत जिसके गवर्नर जनरल का तकर्रुर, यानी आपको बताओ डोमिनियन स्टेट क्या होती है कि एक ऐसी आज़ाद रियासत जिसके गवर्नर जनरल का तकर्रुर ताज बरतानिया करे। ये होती है बेटा हमारे पास डोमिनियन स्टेट, कि ऐसी स्टेट जिसका तकर्रुर जो है वो ताज बरतानिया करे। Subcontinent will be given the status of a dominion of the war after the war. अब यहाँ पे देखिए सबसे पहली चीज क्या देख रहे हैं कि जितनी चीजें वो बता रहा है वो कह रहा है आफ्टर द वॉर, कि जंग के खात्मे पर, जंग के खात्मे पर हम बरसगीर जनूबी एशिया को डोमिनियन स्टेटस का दर्जा दे देंगे। डोमिनियन स्टेटस को मैंने आपको बता दिया क्या चीज़ होती है। तो कह रहे हैं कि जंग के खात्मे पर हम लोग जो हैं हिंदुस्तान को डोमिनियन का स्टेटस दे देंगे, कि डोमिनियन हम इसको बना देंगे। सेकंड में कहते हैं independence of the Indians in all departments, all government department will be, अब यहाँ पे भी इस्तेमाल किया विल बी, यानी जंग के खात्मे पे handed over the Indian Muslims including defence, foreign affairs and communication. यहाँ पे आप कह रहे हैं कि जितने भी बड़े बड़े इंडियंस के हवाले हम लोग सारे जितने भी इदारे हैं वो उनके हवाले कर देंगे, जिनमें आपके पास डिफेंस दफा होगा, फॉरेन अफेयर्स यानी वज़ारत ख़ारजा होगी और कम्युनिकेशन होगी, मवासलात के होंगे, कि हर जितने भी होंगे वो सारे डिपार्टमेंट्स हम लोग जो हैं जंग के ख़ात्मे पर हम लोग ये सारे जो हैं वो हिंदुस्तानियों के हवाले कर देंगे। लेकिन अब यहाँ पे ये चीज़ देखें बच्चे कि अब जो दो पॉइंट्स हमने पढ़े, इनमें हर चीज़ में उसने कहा है आफ्टर द वॉर या विल बी कि करेंगे। ये नहीं है कि अभी हम इसको अप्लाई कर रहे हैं तो उसको तुम लोग मान लो। तो वो कहा कि विल बी. अब थर्ड नंबर पे कहते हैं सेंट्रल कॉन्स्टिट्यूशन असम्बली कि मरकज़ी जो दस्तूर साज असम्बली, जिसको हम कौमी असम्बली भी कहते हैं, नेशनल असम्बली जो हम आती है उसे हम कहते हैं सेंट्रल। सेंट्रल का मतलब होता है मरकज़ दरमियाना। A central constituent assembly will be formed to formulate a constitution, कि जो मरकज़ी आपके पास दस्तूर साज असम्बली होगी वो आपके मुल्क का आइन बनाएगी। The constituent assembly will be elected by the members of the provisional assembly. लेकिन अब यहाँ पर कह रहे हैं कि जो आपके प्रोविजनल असेंबली के मेंबर्स हैं, अब यहाँ पर अब चीज़ देखें, प्रोविजनल असेंबली के जो मेंबरान हैं वो तो डायरेक्ट इलेक्ट होंगे, यानी डायरेक्ट इलेक्शन होगा उनका, किस तरह से होगा कि वो लोग जाके खुद वोटिंग करेंगे और प्रोविजनल असेंबली के मेंबरान को इलेक्ट कर लेंगे। लेकिन अब जो सेंट्रल असेंबली है इसके लिए वो कह रहे हैं इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट वोटिंग हो रही है। इनडायरेक्ट वोटिंग में क्या चीज़ है? इनडायरेक्ट वोटिंग में ये चीज़ है कि जो सूबाई असम्बली के मेंबरान हैं वो वोटिंग करेंगे और वो लोग मरकज़ी असम्बली के मेंबरान को चुनेंगे। और यहाँ पर वो बता रहे हैं कि वो जो कॉन्स्टिट्यूशन असम्बली जो चुनी जाएगी वो आइन बनाएगी और असेंबली विल इलेक्टेड जो है वो प्रोविंशियल असेंबली के जो लोग हैं वो इस कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली को इलेक्ट करेंगे। Next one is right of minorities. सबसे अहम चीज़ थी अकलीतों के हकूक़ का। तो उन्होंने कहा कि हम लोग अकलीतों के हकूक़ की मुकम्मल ज़मानत देते हैं। नेक्स्ट प्रोविजनल ऑटोनॉमी, सूबाई खुद मुख्तारी। अब कह रहे हैं after the formulating of the constitution by the constitution assembly it will be sent to the province. The province who did not endorse the constitution will be empowered to create a separate and free status of themselves. अब यहाँ पे ये चीज़ बता रहा है कि ए तजवीज़ में ये गुंजाइश रखी गई, एक या एक से ज़्यादा सूबे अगर नए आइन के तहत वफाक में ना शामिल होना चाहें तो वो अपनी अलहदा हैसियत भी रख सकते हैं और वफाक से अलहदा भी हो सकते हैं। यानी यहाँ पे वो चीज़ बता रहा है कि दस साल गुजरने के बाद कोई सूबा जो अगर मरकज़ के साथ नहीं रहना चाहता या वो फिर किसी दूसरे सूबे के साथ नहीं रहना चाहता तो उसको ये पूरा हक हासिल है कि वो बिल्कुल कट के अलहदा से अपनी हैसियत को बरकरार रख सकता है। तो ये तो था बच्चे तो अब यह था कि प्रोविजन ये तो सारी जो थी वो तजावीज़ जो क्रिप्स ने दी। कौन कौन सी नंबर वन पे स्टेटस ऑफ डोमिनियन की एक दी, दूसरे नंबर पे independence of Indian all departments था, थर्ड पे सेंट्रल कॉन्स्टिट्यूट असेंबली थी, फोर्थ पे राइट ऑफ माइनॉरिटीज थे और फाइव पे था जी प्रोविजनल ऑटोनॉमी। और इसके साथ उसने एक चीज़ ये भी कहा था कि इन तजावीज़ को फौरी तौर पर ज़िम्मेदार हुकूमत बनानी है हमने, तो उसके लिए ये है कि आप लोग इस पे नज़रसानी करें कि क्या क्या आप लोग का इसमें राय है। तो सबसे पहले मुस्लिम लीग जो थी, मुस्लिम लीग ने बहुत शुक्रिया अदा किया। किस बात पे? एक तो उसने कहा था कि Cripps the government of Great Britain promise to Muslims majority free independent status का, कि जब भी ये चाहें दस साल के बाद ये आज़ाद हो सकते हैं। एक चीज़ थी जिसमें मुसलमानों को खुशी हुई थी और इसमें नज़र आ रहा था, उन्हें हिंट नज़र आ रहा था किस चीज़ का, क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान का, कि जो उन्होंने प्रोविजनल ऑटोनॉमी की शिक दी थी उसमें उन्होंने कहा था कि हम लोग दस साल के बाद जो है वो इंडिपेंडेंट स्टेटस के तौर पे रह सकते हैं। अच्छा जी, सेकंड नंबर पे उन्होंने कहा था कि जो दूसरे नंबर पे जो उनके लिए अच्छी बात थी वो थी right of protection of the rights of minorities, कि जो माइनॉरिटीज़ के जो हकूक़ थे उनकी प्रोटेक्शन के लिए जो चीज़ थी वो हमारे पास थी जी कि अकलीतों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ का ख्याल किया जाएगा। यानी उन्होंने कहा इंडियन उसने ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कहा कि हम लोग जो हैं वो जो माइनॉरिटीज़ होंगे उनके हकूक़ की भी पूरी ज़मानत देंगे। लेकिन जब उन्होंने आपस में मिलकर इसके ऊपर डिस्कशन की तो बहुत लंबी डिस्कशन के बाद उन्होंने कहा कि हम लोग इसको मानने को तैयार नहीं है। क्यों कर the demand for the Pakistan was not accepted in clear cut term, कि हम लोगों ने जो मुतालबा किया था लाहौर रेजोल्यूशन में, उसमें हम लोगों ने पाकिस्तान का मुतालबा किया था, तो cripps मिशन में कोई क्लियर यानी वाज़ेह तौर पर किसी जगह पर यह नहीं बताया गया कि हम लोग जो हैं पाकिस्तान के बनने की ज़मानत दे रहे हैं। अच्छा, सेकंड में आ जाता है जी Congress. Gandhi and his political partners Congress absolutely reject. तो क्या हुआ कि जाहिर सी बात है, अगर हम यहाँ पे जो दो चीज़ देख रहे हैं, एक राइट्स ऑफ माइनॉरिटीज़ था, दूसरे नंबर पे यह था कि इंडिपेंडेंट स्टेट था, तो हिंदुओं को तो किसी सूरत में भी कांग्रेस को ये चीज़ किसी सूरत भी नहीं पसंद थी कि मुसलमानों के फ़ायदे के लिए कोई काम हो। तो उन्होंने क्या किया, सबसे पहले ही उसको ने क्रिप्स को रिजेक्ट कर दिया। They ridiculed the proposals. उन्होंने कहा कि ये तो जितनी भी प्रपोजल्स हैं ये सारी की सारी ही ख़राब जाहिलों वाली हैं, इनको तो कोई मान ही नहीं सकता। उस, उसके जवाब में उन्होंने क्या कहा कि a post dated cheque of a bank that is going to be bankrupt. अब जो गांधी था उसने ये अपनी स्टेटमेंट दी कि ये तो हमें उस बैंक का चेक दे रहा है जिसकी अभी बुनियाद ही नहीं पड़ी। यानी आपने खुद देखा है कि जितनी भी चीज़ें उसने दी, प्रपोजल सारी जो उसने पेश की, सब कुछ उसने कहा कि आफ्टर द वार, कि जंग के खात्मे पर, जंग जब ख़त्म हो जाएगी फिर ये काम करूँगा, जब ख़त्म हो जाएगी तो ये काम करेंगे, जंग ख़त्म होगी तो ये काम करेंगे। तो यहाँ पे गांधी कहते हैं कि ये हमें उस बैंक का चेक दे रहा है जिसकी अभी बुनियाद ही नहीं पड़ी है, और जब बुनियाद पड़ेगी तो फिर देखेंगे क्या होगा। फिर कांग्रेस ने इसको, Congress criticise the rights of vote, जो वोट का उन्होंने कहा था कि वोट दिया का हक दिया जाएगा, गिवन द टू प्रोविंस के उनको सूबों को अख्तियार दिया जाएगा कि वो दस साल के बाद अलहदा हो सकते हैं। यहाँ पे ये चीज़ मैंने आपको अभी बताई थी, वो इसको किसी सूरत मानने को तैयार नहीं थे। तो उन्होंने कहा कि हम लोग जो है वो इस चीज़ को किसी सूरत नहीं मान सकते कि, और उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि जो राइट्स दिए जा रहे थे माइनॉरिटीज़ को भी, वो भी नहीं मानते। वो कहते हैं इस, इन तमाम चीज़ों से हमें पाकिस्तान के बनने की बू आती है, और उन्होंने हमारा जो मुतालबा था कि हमें इक़्तिदार दिया जाए उन्होंने नहीं माना, तो हम इसको किसी सूरत भी मानने को तैयार नहीं है। अब हम लोग एंड में जी अब इसका देखते हैं जी, इसका कंक्लूजन क्या था जो हमने सारी डिस्कस की। इसका कंक्लूजन कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के ऊपर अमेरिका का प्रेशर था और उस प्रेशर को मानते हुए उन्होंने क्रिप्स को प्रपोजल देकर भेजा। जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी वो किसी सूरत में भी जो इंडियंस की नेशनल कांग्रेस की डिमांड थी उन्हें मानने को तैयार नहीं थी। और दूसरी साइड पे वो जो जापान जो था उस वक्त जीत रहा था उसको देखते हुए उन्होंने ब्रिटिश के कभी भी साथ देने की नहीं कोशिश की। तो इसकी वजह से अंग्रेज़ जो था वो भी इसको बात को मानता था, वो सिंगल हैंडेडली इक़्तिदार जो था वो कांग्रेस के हवाले नहीं करना चाह रहा था। वो चाह रहा था कि दोनों पार्टीज़ मिले, क्योंकि दोनों पार्टीज़ की अगर मुस्लिम लीग को हम लोग देखते हैं तो अगर मेजॉरिटी यानी उसको अगर देखें तो अवाम के लिहाज से ज़्यादा नहीं था, लेकिन सियासी लिहाज से मुस्लिम लीग काफ़ी स्ट्रॉन्ग पार्टी थी। तो ये जो था ये फ्रूटफुल था मुसलमानों के लिए और उनके लिए ये बेहतर था और ये स्टेप था, यानी जंग आज़ादी की तरफ ये पहला कदम था जो मुसलमानों के लिए बेहतर साबित हुआ कि मुसलमानों ने अपने राइट के लिए, अपने दिफा के लिए उन्होंने बोलना सीख लिया। तो यहाँ पे बेटा ये cripps मिशन आज हमने इसको पढ़ा है, cripps मिशन के बारे में उम्मीद है समझ आ गई होगी। बेटा अगर कोई चीज़ समझ नहीं आ रही तो कमेंट्स करें। अल्लाह हाफिज़।